कि मध्य प्रदेश में किसानों की आय दोगुना करने का जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का संकल्प है, उसको हमने खरीदी में तो पूरा किया ही है इक्कीस में, लेकिन परमानेंट स्थायी किसान की आय बढ़े उसके लिए एक नई योजना देश में पहली बार माननीय मुख्यमंत्री शिवराज जी के मार्गदर्शन और नेतृत्व में हम कृषि विभाग, कृषि अभियांत्रिकी के माध्यम से हम आज उसका शुभारंभ कर रहे हैं। जिस प्रकार कृषि अभियांत्रिकी विभाग कस्टम हायरिंग केंद्र दो हज़ार बारह में मध्य प्रदेश में प्रारंभ हुए थे, जो आज पूरे देश में चल रहे हैं। शिक्षित बेरोजगार किसानों के बेटों को रोजगार देने के लिए कस्टम हायरिंग सेंटर जो अब लगभग अभी तीन हज़ार चल रहे हैं मध्य प्रदेश में, वो किसानों को खेती करने के लिए उपकरण उपलब्ध कराते हैं, सब्सिडी, सस्ता ब्याज पर और सब्सिडी के माध्यम से चालीस प्रतिशत उसमें अनुदान होता है। इसी प्रकार एक नई योजना हम शुरू कर रहे हैं मध्य प्रदेश में, कस्टम कस्टम प्रोसेसिंग योजना, जिसमें किसान जो उत्पाद करता है, पैदा करता है अनाज, उसकी प्रोसेसिंग यूनिट वो अब किसान, बेरोजगार किसान को हम देंगे, जिसमें चालीस प्रतिशत की अनुदान भी रहेगा, ब्याज की छूट भी रहेगी। और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने कृषि अधोसंरचना विकास का जो एक लाख करोड़ का फंड दिया है, उसका उपयोग भी हम करेंगे, उसमें तीन परसेंट ब्याज की छूट भी रहेगी। इस प्रकार पांच छह परसेंट पर किसान को, बेरोजगार जो पढ़े लिखे हमारे किसान के बेटे हैं, वो अब कस्टम प्रोसेसिंग योजना के तहत यूनिट भी लगा सकेंगे। और ये लगभग अभी हम ढाई सौ स्थानों पर यूनिट ढाई सौ यूनिट शुरू कर रहे हैं। इसी के साथ कस्टम प्रोसेसिंग यूनिट भी शुरू हो जाएगी और कस्टम हायरिंग सेंटर जो तीन हजार अस्सी है वो अब साढ़े चार सौ और बढ़ जाएंगे इस साल। और इस प्रकार मध्य प्रदेश देश का पहला राज्य बन रहा है जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का सपना साकार करेगा, संकल्प पूरा करेगा। मुख्यमंत्री शिवराज जी के नेतृत्व में हमारा कृषि विभाग का कृषि अभियांत्रिकी, जिससे किसान की आय बढ़ेगी। जैसे मैंने उदाहरण देता हूं हमेशा कि किसान टमाटर पैदा करता है, आलू पैदा करता है, प्याज पैदा करता है, अनेक अनेक कृषि उत्पाद पैदा करता है, लेकिन वो ग्रेडिंग नहीं करता है। वो व्यापारी क्या करता है, खरीदता सस्ते में और ग्रेडिंग करके ए बी सी डी चार प्रकार की, और ए ग्रेड का माल वो चार गुना पांच गुना अधिक पे बेच देता है, बी ग्रेड का माल दो गुना तीन गुना अधिक पे बेचता है, सी ग्रेड का माल और डी ग्रेड। और इस प्रकार एक दिन में ही अगर वो हजार रुपए कुंटल खरीदता है तो उसके चार हजार रुपए कर लेता है। तो अब ये किसान को हम सुविधा देने जा रहे हैं। अब किसान अपने खेत में ही ग्रेडिंग कर लेगा, और ग्रेडिंग करके फिर वो ए ग्रेड का माल, बी ग्रेड का माल, सी ग्रेड का माल, डी ग्रेड का माल करेगा तो उसको आय ज़्यादा होगी। मंडी में भी हम ऐसी व्यवस्था कर रहे हैं कि अभी तो मंडी में एक जैसा माल लेके आता है और बोली लग के होता है, लेकिन हम मंडियों में भी हम ग्रेडिंग कर देंगे। जब इसके ग्रेडिंग प्लांट डल जाएंगे, सार्टिंग प्लांट डल जाएंगे, प्रोसेसिंग यूनिट हो जाएगी, तो मंडी में जो माल लेके आएगा वो भी ए ग्रेड का माल उसको तेज भाव मिलेगा, बी ग्रेड का, सी ग्रेड का। तो इस प्रकार किसान की आय दोगुना करने में ये सहायक सिद्ध होगी। और ये देश का पहला राज्य हो गया मध्य प्रदेश, जिसका आज हम शुभारंभ इसी समय आपके सामने कर रहा हूँ। हमारे कृषि अभियांत्रिकी के संचालक श्री राजू चौधरी, इनको मैंने निर्देशित किया था और आपको भी बताया था उस समय कि हम नयापन ला रहे हैं, परिवर्तन कर रहे हैं, सत्ता परिवर्तन से व्यवस्था परिवर्तन और नवीनीकरण, नया काम, इनोवेटिव अभिनव योजना हम शुरू कर रहे हैं। और ये मध्य प्रदेश के लिए गौरव की बात है। और मुझे पूर्ण विश्वास है कि जिस प्रकार दो हज़ार बारह में कस्टम हायरिंग सेंटर शुरू किए थे, जिसकी सफलता के कारण आज पूरे देश में वो लागू हुआ है, ये भी हमारी कस्टम प्रोसेसिंग योजना जो आज हमने शुरू की है, ये आज मध्य प्रदेश पहला राज्य है, लेकिन आने वाले समय में पूरे देश में लागू हो।
किस तरह से लागू करेंगे?